हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप बीएड करना चाहते हैं, एज ए शिक्षक के रूप में आप वर्क करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि बिहार में बीएड में एडमिशन की जो प्रक्रिया है शुरू हो चुकी है। और दोस्तों, मैं बता दूं कि आने वाले समय में बीएड जो कोर्स है चार वर्षों की होने वाली है। अभी तक जो है बीएड दो वर्षों का कोर्स है, द्विवर्षीय कोर्स है। तो अगर आप बीएड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। दोस्तों, इस बार बिहार में जो बीएड में एडमिशन हो रही है इसके लिए कॉमन इंट्रांस टेस्ट 2019 आयोजित कराई जा रही है, जिसमें आपको फॉर्म online fill up करना होगा और इसके लिए नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के साइट पे जाके अप्लाई करना होगा। उसका लिंक जो है आपको नीचे में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप सभी देख सकते हैं कि ये नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के माध्यम से सीईटी बीएड 2019 का आयोजन कराया जा रहा है। और इस बार जो बीएड हो रही है सिर्फ दो साल का हो रहा है बीएड, जिसका सेशन है 2019 से 21। अगर आप इस वर्ष कर लेते हैं तो काफ़ी बेनिफिटेड है आपके लिए, क्योंकि आने वाले समय में ये चार वर्ष की कोर्स होने जा रही है, बीए प्लस बीएड कोर्स होने जा रही है, इंटीग्रेटेड कोर्स होने जा रही है। और ये जो बीएड हो रही है रेगुलर मोड में हो रही है, डिस्टेंस मोड में नहीं हो रही है, रेगुलर मोड में हो रही है। एडमिशन के लिए आपको पेपर देना पड़ेगा, पेपर पास करने के बाद ही आपका बीएड में एडमिशन होगा। बिहार में बीएड में एडमिशन के लिए online apply जो है शुरू हो चुकी है और अप्लाई का जो लास्ट डेट है 20 फरवरी 2019 बुधवार वेडनेसडे तक दोस्तों आप अपना फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं। और 22 फरवरी 2019 को रात के 12 बजे तक आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद आपकी जो परीक्षा होगी वो परीक्षा जो होगी 10 मार्च 2019 को संडे को आपका पेपर होगा। और अगर आप इस पेपर को पास कर जाते हैं तो बिहार में आप बीएड में एडमिशन ले सकते हैं। साथ में दोस्तों आपको बता दूं कि क्या है क्वालिफिकेशन इसमें एडमिशन लेने के लिए। साइंस से ग्रेजुएट है, सोशल साइंस से ग्रेजुएट है या कॉमर्स से ग्रेजुएट है, समान वर्ग के हैं या पिछड़ा वर्ग के हैं, तो न्यूनतम 50% के अंकों के साथ अगर आप ग्रेजुएट हैं या अगर आप एमए किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आप बीई हैं या बीटेक अगर हैं तो आपके मार्क्स में कम से कम 55% मार्क्स होने के बाद ही आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। वहीं पे जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग के जो व्यक्ति हैं उन लोगों के लिए कुछ मार्क्स कम है, वो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और इंट्रांस टेस्ट पास करने के बाद आप में एडमिशन ले सकते हैं। तो ये है काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट और इसके लिए online apply शुरू हो चुकी है। आप लोग एडमिशन ले लें। आने वाले समय में बीएड कोर्स जो है इंटीग्रेटेड हो जाएगी, यानी कि बीए प्लस बीएड हो जाएगी, यानी कि चार वर्ष का बीएड कोर्स हो जाएगा। तो ये काफ़ी सुनहरा अवसर है आप सभी के लिए, आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए आवेदन जो है 20 फरवरी तक लिया जा रहा है, आप ऑनलाइन आवेदन इसके लिए कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हूं। दोस्तों, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहां पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। और पूरी अपडेट जानने के लिए चैनल पे बने रहिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। और आपके मन में जो भी प्रश्न है आप मुझसे पूछ सकते हैं और पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए।